Hello friends, welcome to my channel. देखिए आज मैं आपके लिए बहुत ही सुंदर सी और बहुत ही इजी बुनाई डिज़ाइन जो है वो लेकर आई हूँ। आपको बताऊंगी आज वीडियो में कि ये डिज़ाइन मैंने कैसे डाला है। बहुत ही सुंदर सा है ये डिज़ाइन हमारा और बहुत ही ईजी है ये बनाने में भी। तो देखिए फ्रेंड्स, फोर फोर के मल्टीपल हम इसमें फंदे गिनेंगे तो ये हमारा डिज़ाइन जो है अच्छे से एडजस्ट हो जाएगा। सबसे पहले तो आप अपना बॉर्डर बना लीजिए। उल्टी साइड से आप अपने फंदे जो है वो बढ़ा लीजिए। सीधी साइड से हमारा ये डिज़ाइन जो है शुरू होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, जो हमारी यहाँ से ये पहली सिलाई है वो मैं आपको यहाँ से बताऊंगी। तो देखिए शुरू के चार फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, ये चार। ये देखिए धागा अपनी साइड कर लेंगे, एक, दो, तीन, चार, धागा पीछे, चार फंदे हम सीधे बनाएंगे। ये देखिए फिर धागा आगे कर लेंगे, चार फंदे हम उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, धागा पीछे कर लेंगे, एक, दो, तीन और ये चार। तो देखिए चार फंदे हम सीधे बनाएंगे, चार फंदे उल्टे बनाएंगे, चार फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे। इसी तरह से हम इस पूरी सिलाई को बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए लास्ट में भी हमारे चार फंदे सीधे आए हैं और शुरुआत भी हमने चार फंदे सीधे से की थी। अब रॉन्ग साइड पे तो ये हमारी दूसरी सिलाई है। उल्टी साइड से हमारी सभी सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बनेंगी। तो ये देखिए इस तरह से उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए इस तरह से पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बना लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, दो सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आज इसकी तीसरी सिलाई पर, तो ये देखिए चार फंदे हम सीधे बनाएंगे, धागा आगे कर लेंगे, चार फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर चार फंदे सीधे। जैसे पहली सिलाई बनाई थी उसी तरह से हमने ये तीसरी सिलाई को भी बनाना है। चार फंदे उल्टे। तो देखिए इसी तरह से चार चार फंदे उल्टे सीधे उल्टे सीधे बनाते हुए हम इस पूरी सिलाई को कंप्लीट करेंगे और रॉन्ग साइड से हमारी पूरी सिलाई जो है उल्टी उल्टी बनती है। तो ये दो सिलाइयाँ और हम बना लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने चार सिलाइयाँ बना ली हैं। ये देखिए इस तरह से हमारा डिजाइन बना है यहाँ से यहाँ तक। तो इसी तरह से हम ये दो सिलाइयाँ और बना लेंगे।
देखिए हमारी पांचवी सिलाई है, चार फंदे शुरू में सीधे हैं, इनको सीधा बनाएंगे, चार फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे। तो इसी तरह से इस पांचवी सिलाई को भी हम कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए इसी तरह से जैसे पहली और तीसरी बनाई थी सेम उसी तरह से ये पांचवी सिलाई भी बनानी है और उल्टी साइड से हमने पूरा उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, छः सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आज इसकी सातवीं सिलाई पे और ये हमारा सीधी साइड है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने क्या करना है, ये जो हमारे चार फंदे हैं इनका हमने ये देखिए ट्विस्ट करना है। तो ये देखिए इस तरह से निकाल कर इन फंदों को आगे ले आएंगे। ये देखिएगा इस तरह से ट्विस्ट करेंगे, पीछे वाले फंदे हम आगे लेके आएंगे और इनको हम सीधा बना देंगे। ये देखिए चार फंदे सीधे आगे, धागा अपनी साइड करेंगे, चार फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे कर लेंगे। अब ये देखिए जो ये हमारे पीछे के दो फंदे हैं, जो चार फंदे हैं, इनका हमने ट्विस्ट कैसे करना है। इन चारों फंदों को इस तरह से निकाल भी सकते हैं आप, और पहले आप आगे वाले फंदे उठा लीजिए, डाल लीजिए और फिर ये फंदे पीछे वाले इस तरह से आगे ले आइए। इस तरह से नीडल पे डाल लीजिए। ये देखिए अब इनको सीधा बना, बना लीजिए। इस तरह से। ये देखिए इस तरह आएगा। धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे। अब देखिएगा, देखिए चार फंदे आ गए, इनका फिर से हमने ट्विस्ट करना है। तो इस तरह से भी कर सकते हैं। ये देखिए पहले ये वाले फंदे हम पीछे वाले हम ये देखिए राइट नीडल पे डाल लेंगे और ये देखिए ये वाले पीछे रह गए तो ये वाले हम पीछे से ही डाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से नीडल पर, ये देखिए इस तरह से डालने हैं। अलग-अलग तरीका मैंने आपको बता दिया है, जैसा भी आपको इजी लगे आप उस तरह से बना सकते हैं। ये देखिए अब इनको चारों को इकट्ठा करके सीधा बना लीजिए।
ये देखिए इस तरह से चार फंदे उल्टे, धागा पीछे कर लेंगे। ये देखिए फिर से हमने चार फंदे आ गए हैं, इनका ट्विस्ट करना है। तो ये देखिए पहले हम पीछे वाले फंदे उठा लेंगे और अब इनको हम बैक साइड से इस तरह से दोनों फंदों को उठाकर ले आएंगे। अब ये जो फंदे हैं इनको हम आगे ले आएंगे और इनको सीधा बना देंगे चारों फंदों को इस तरह से। ये देखिएगा, फिर चार फंदे उल्टे, धागा पीछे कर लेंगे। देखिए फिर से हमारे चार फंदे आ गए हैं। तो ये देखिए इस तरह से पीछे वाले फंदे हमने नीडल में डाल लिए हैं। अब इन दो आगे के फंदों को छोड़कर ये देखिए इन पीछे वाले साइड से हम इन दोनों फंदों को उठा लेंगे इस तरह से। अब ये फंदे हम आगे ले आएंगे और इनको नीडल के अंदर इकट्ठा कर लेंगे, सीधे बना देंगे चारों फंदों को। धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे बना देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से आप जो है इस पूरी सिलाई को कंप्लीट कर लीजिए। ये देखिएगा इस तरह से बनेगा ये। तो ये मैं बना लेती हूँ, तब आपको दिखाऊंगी। आप इसी तरह से बनाते जाइए। तो ये देखिए इस तरह से मैंने पूरी सिलाई को कंप्लीट कर लिया है बनाकर। अब आ जाइए आठवीं सिलाई पे और ये पूरी हमने उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए आठ सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। अब हमने ये सातवीं सिलाई पे जो ट्विस्ट किया था, ट्विस्ट करने के बाद इसके ऊपर भी हम इसी तरह से जैसे हमने ये छः सिलाइयाँ बनाई थी इसके ऊपर भी हम छः सिलाइयाँ बना लेंगे। तो बनानी हमने इसी तरह से है, सीधे पे सीधा ही बनाएंगे। चार फंदे सीधे हैं तो इनको सीधा बना लेंगे, धागा अपनी साइड कर लेंगे। चार फंदे उल्टे हैं, इनको उल्टा बनाएंगे, चार फंदे सीधे बना देंगे, चार फंदे उल्टे, फिर चार फंदे सीधे। ये देखिए इस तरह से ही इसके ऊपर भी हमने इसी तरह से बनानी है छः सिलाइयाँ। तो ये छः सिलाइयाँ मैं कंप्लीट कर लेती हूँ इसी तरह से, जैसे मैंने आपको नीचे बताया था यहाँ पे, इसी तरह से मैं यहाँ पे भी बनाकर कंप्लीट कर लेती हूँ। फिर मैं आपको दिखाती हूँ, आप भी इसी तरह से बना लीजिए।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, छः सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। हमारा डिजाइन जो है वो यहाँ से और यहाँ तक कंप्लीट हो चुका है एक डिजाइन। अब हम क्या करना है आगे, अब हमने डिजाइन को ट्विस्ट कर लेना है। ये वाला डिजाइन हमारा यहाँ आ जाएगा, ये वाला हमारा यहाँ आ जाएगा। तो देखिए कैसे, तो देखिए शुरू में हमारे चार फंदे सीधे थे, तो यहाँ पे हमारे चार फंदे उल्टे आ जाएंगे। ये देखिए धागा पीछे कर लेंगे, यहाँ पे हमारे फंदे उल्टे हैं, यहाँ पे हमारे चार फंदे सीधे आ जाएंगे। फिर जो सीधे हैं इन पे उल्टे बना लेंगे, फिर चार फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे। तो देखिए इस तरह से हमारा डिजाइन जो है वो ट्विस्ट हो जाता है। सीधे पे हमारे उल्टे आ गए, उल्टे पे हमारे सीधे फंदे आ गए। ये देखिए इस तरह से। अब इसी तरह से जैसे हमने यहाँ पे बनाया इसी तरह से अब यहाँ पे भी हम बना लेंगे। सिर्फ हमने अपने डिजाइन को ही ट्विस्ट किया है, बाकी डिजाइन हमारा यही है सेम जैसे हमने ये बनाया है। इसी तरह से फ्रेंड्स आप बना लीजिए और बनाएंगे तब आके देखिए इतना प्यारा खूबसूरत सा हमारा डिजाइन जो है वो बनकर आएगा। ये देखिएगा बहुत ही सुंदर सा, बहुत ही प्यारा सा हमारा डिजाइन जो है वो बनकर आता है। बहुत ही इजी है हमारा ये डिज़ाइन और दिखने में बहुत सुंदर है। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you, bye bye.